RamNavmi पर बंगाल में होंगे दंगे, दीदी ने बीजेपी पर लगाया आरोप, भगवान पर सियासत करेंगी। जी हां, सही सुना आपने, देश ये सवाल कर रहा है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी से कि आखिर क्यों वो भगवान श्री राम के नाम पर सियासत कर रही हैं, क्यों लोगों को भगवान के नाम पर भड़का रही हैं, आखिर किस हद तक गिर जाएंगी ममता बनर्जी। संदेशखाली कांड के बाद हुई किरकिरी और शेख शाहजहां की गिरफ्तारी के बाद लगता है कि पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी बौखला गई हैं। ये वजह है कि सियासी मैदान में अब भगवान के नाम पर बीजेपी को घेरने की कोशिश कर रही हैं, लेकिन शायद वो भूल गई हैं कि इसी बीजेपी ने भगवान श्री राम को टेंट से राम मंदिर तक पहुंचाया है। दशकों के संघर्ष के बाद देश का ये सपना पूरा हुआ है। कोर्ट ने भी इस बात को माना था और अब ममता बनर्जी बीजेपी को उसी राम के नाम पर घेरने की कोशिश कर रही हैं, मुसलमानों को भड़काने का काम कर रही हैं। दरअसल पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने पुरुलिया जिले में एक चुनावी रैली को संबोधित करते हुए लोगों से किसी के भी उकसावे में ना आने की अपील की है। सीएम ममता बनर्जी ने आरोप लगाया है कि बीजेपी 17 अप्रैल को RamNavmi पर सांप्रदायिक भावनाएं भड़काएगी। बीजेपी पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा कि केंद्र ने टीएमसी के नेताओं की ओर से कथित अनियमितताओं का पता लगाने के लिए राज्य में 136 टीमें भेजी हैं। ममता ने आरोप लगाया कि बीजेपी से एक बात कहूंगी, रैलियां आयोजित करें लेकिन दंगे नहीं कराएं। 19 अप्रैल को मतदान होगा और वो 17 अप्रैल को दंगे करेंगे। भगवान राम ने आपको दंगे भड़काने के लिए नहीं कहा है, लेकिन वो ऐसा करेंगे और फिर एनआईए को लाएंगे। ममता ने यह भी कहा कि केंद्रीय जांच एजेंसी टीएमसी नेताओं से या तो बीजेपी में शामिल होने या कार्रवाई का सामना करने के लिए कह रही है। सीएम ममता बनर्जी की माने तो ईडी, सीबीआई, एनआईए और इनकम टैक्स जैसी एजेंसियां बीजेपी के हथियार के रूप में काम कर रही हैं। केंद्र सरकार और बंगाल के बीच की तनातनी किसी से छुपी नहीं है, या यूं कहें कि ममता दीदी और बीजेपी में बनती नहीं, क्योंकि जब जब कोई केंद्रीय एजेंसी राज्य में आती है तो दीदी नया बवाल खड़ा कर देती हैं, चाहे वो सीबीआई हो, ईडी हो या IT हो, उनको सबसे दिक्कत है। लोकसभा चुनाव सर पर है और आरोप प्रत्यारोप के दौर चालू हैं। पूरे देश में ईद धूमधाम से मनाई गई, जहां सभी एक दूसरे को ईद की मुबारकबाद देते नजर आए। वहीं बंगाल के रेड रोड की रैली में ममता दीदी के तेवर कुछ और ही बयां कर रहे थे। ममता क्या संदेश देना चाहती हैं, इसके मायने अब सियासी पंडित लगा रहे हैं, लेकिन बीजेपी और टीएमसी के बीच तकरार बढ़ना अब स्वाभाविक है, या ये कहें कि रस्सी जल गई मगर बल नहीं गया, क्योंकि हाल में संदेशखाली कांड जिसने बंगाल को पूरे देश में शर्मसार कर दिया था और ममता बनर्जी पर शाहजहां शेख को बचाने और उन्हें संरक्षण देने का आरोप बीजेपी वालों ने लगाया था। काफी बवाल होने के बाद शाहजहां गिरफ्तार हो गया, लेकिन उसके बाद ईद पर ममता दीदी का यह बयान बीजेपी वालों को एक मौका जरूर दे गया। अगर आपको हमारी ये रिपोर्ट पसंद आई तो हमारे चैनल Kalkhand को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि हम उठाते हैं आपके हक की आवाज़ पुख्ता सबूतों के साथ। जय हिंद, जय भारत।